नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे Tgt Medical June 2019 में ये करवाया गया था, इसका GK Part 2 आज आपसे डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वीडियो के साथ आपको एक्स्ट्रा भी बताया जा रहा है जो कि आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऑनलाइन टेस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करके अपना ऑनलाइन टेस्ट देके अपना evaluation कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें, जो नए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? जो संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक होती है वो कौन बुलाता है? चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है, प्लीज जल्दी से बताएं। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? इस तरह के क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो प्लीज वीडियो को जितना हो सके शेयर जरूर करें। तो इसका राइट आंसर होगा राष्ट्रपति। संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक होती है वो आपके राष्ट्रपति बुलाता है। आप मुझे ये बताएं, जो रक्षा बलों का जो सर्वोच्च कमांडर होता है वो कौन होता है? रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? अगर किसी को पता तो प्लीज बताएं। तो वो होता है आपका राष्ट्रपति। आप मुझे ये बताएं, जो राष्ट्रपति होता है वो किस किस सलाह पर कार्य करता है? राष्ट्रपति किस किस सलाह पर कार्य करता है? जल्दी से बताएं। इस चैनल के माध्यम से आपको क्वेश्चन के साथ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी बताए जा रहे हैं जो कि आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफी मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो जल्दी से बताएं, राष्ट्रपति किस किस सलाह पर कार्य करता है? तो ये करता है आपका मंत्री परिषद के सलाह पर कार्य करता है। आप मुझे ये बताएं, जो राष्ट्रपति की नियुक्ति की जाती है वो कौन से आर्टिकल के तहत की जाती है? राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन से आर्टिकल के तहत की जाती है? तो वो की जाती है 52। आप मुझे ये बताएं, आपातकाल की घोषणा कौन से अनुच्छेद में की जाती है? जो आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा कौन से अनुच्छेद में की जाती है? बताएं प्लीज, जल्दी से बताएं। इस चैनल के माध्यम से आपको जितने भी क्वेश्चन हैं वो कवर करवाए जा रहे हैं जो कि आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। आपातकाल की घोषणा तीन सौ बावन अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति के द्वारा लगाई जाती है। तो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? आपका राष्ट्रपति। तो ए ऑप्शन इज राइट। ये रहा अगला क्वेश्चन, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। पशुनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं।
पशुनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? आगे और भी क्वेश्चन अच्छे आने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो में अंत तक बने रहें। तो इसका राइट आंसर होगा नेपाल में पशुनाथ मंदिर स्थित है। तो मंदिर से जितने भी क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं, एक क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। ये रहा अगला क्वेश्चन, एपिसेंटर शब्द किससे संबंधित है? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। एपिसेंटर शब्द किससे संबंधित है? प्लीज जल्दी से बताएं, एपिसेंटर शब्द किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा भूकंप से। जो आपका एपिसेंटर शब्द है वो भूकंप से संबंधित है। तो वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें और हर ग्रुप फेसबुक इंस्टाग्राम व्हाट्सएप पे इस लिंक को शेयर करें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट समय समय पर मिलती रहे। राइडर कप किस खेल से संबंधित है? देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है और आप कितनी जानकारी रख रहे हैं कप से संबंधित। राइडर कप किस खेल से संबंधित है? जितने भी आपके कप ट्रॉफी हैं वो पहले हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस कर चुके हैं। राइडर कप किस खेल से संबंधित है? प्लीज जल्दी से बताएं। Ryder cup very most important question करवाए जा रहे हैं आपको आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए। ऑनलाइन टेस्ट टेस्ट सीरीज भी चली आपकी एच पी जी के की, मॉर्निंग में छः बजे तीस मिनट पर उसकी क्लास होती है, तो उसको भी डेली आप देखा करें। तो राइडर कप होता आपका गोल्फ से संबंधित है। ये रहा अगला क्वेश्चन, तीस्ता समझौता भारत और किस देश के बीच विवाद की जड़ है? देखते हैं इसके बारे में किसको ज्यादा जानकारी है। तीस्ता समझौता भारत और किस देश के बीच विवाद की जड़ है? बांग्लादेश, चीन, भूटान, नेपाल। चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। तीस्ता, पहले तो आप समझौता याद रखें, तीस्ता समझौता भारत और किस देश के बीच विवाद की जड़ है? तो इसका राइट आंसर होगा बांग्लादेश इसकी विवाद की जड़ है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके हर एग्जाम में बनेंगे। एक एक क्वेश्चन आपके लिए वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको एक क्वेश्चन के साथ आपको पांच छह क्वेश्चन एक्स्ट्रा बताए जा रहे हैं जो कि एग्जाम में आ सकते हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन ही आपको करवाए जा रहे हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करती है? देखते हैं आप इकोनॉमिक्स के बारे में कितनी जानकारी रखते हैं। कौन सी संस्था भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करती है? प्लीज जल्दी से बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा ए, केंद्रीय सांख्यिकी आकलन राष्ट्रीय आय का आकलन करती है। ये रहा अगला क्वेश्चन, संकल्पना परियोजना किस के उन्मूलन से संबंधित है? पहले तो आप परियोजना का नाम याद रखें, संकल्प परियोजना किस उन्मूलन से संबंधित है? एचआईवी, पोलियो, क्षय रोग, इनमें से कोई नहीं। प्लीज ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। संकल्प परियोजना, संकल्प परियोजना की बात हो रही है और किस उन्मूलन से संबंधित है?
एक एक क्वेश्चन आपके आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को जितना हो सके शेयर जरूर करें। तो इसका राइट आंसर होगा एचआईवी संकल्प परियोजना उन्मूलन से संबंधित है। ये रहा अगला क्वेश्चन, अंत्योदय अन्न योजना किस वर्ष में लागू की गई थी? देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है और आप कितनी जानकारी रख रहे हैं जो भारत में जितनी भी आपकी योजनाएं बनाई गई थी प्रधानमंत्री द्वारा, उसके बारे में आप कितनी जानकारी रख रहे हैं। अंत्योदय अन्न योजना किस वर्ष लागू की गई? तब तक बात करें 99 में कौन सी योजना शुरू हुई थी? 99 में कौन सी योजना शुरू हुई थी? 99 में कौन सी योजना शुरू हुई थी? वो हुई थी आपकी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। ग्राम स्वरोजगार योजना ये आपकी हुई थी 1 अप्रैल 1999 में। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना 1999 में हुई थी। और एक कौन सी योजना हुई थी 1999 में? तो 1999 में और कौन सी योजना प्रधानमंत्री द्वारा चलाई गई थी? जवाहर ग्राम समृद्धि योजना। इसकी शुरुआत भी 1 अप्रैल 1999 में हुई थी। आप मुझे ये बताएं 1995 में कौन सी योजना चलाई गई थी प्रधानमंत्री द्वारा और उसे पूरे भारत में लागू भी कर दिया था? बताएं। जो आपका स्कूल में मिड डे मील दिया जा रहा है, ये योजना आपकी 15 अगस्त 1999 में पूरे भारत में शुरू कर दी गई थी। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनेंगे, वीडियो को अंत तक देखें, स्किप ना करें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाया जा रहा है, हर वीडियो के साथ आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी बताया जा रहा है। तो प्लीज बताएं अंत्योदय अन्न योजना किस वर्ष लागू हुई थी? तो ये हुई थी आपकी 2000 में। कब हुई थी? कई बार आपको एग्जाम में पूरी डेट भी पूछ ली जाती है कि अंत्योदय अन्न योजना कब शुरू हुई थी। तो 25 सितंबर 2002 2000 में इसकी अंत्योदय अन्न योजना शुरू हुई थी। आप मुझे ये बताएं 2001 में कौन सी योजना शुरू हुई थी, बताएं। तो वो हुई थी आपकी संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना, 25 दिसंबर 2001 को इसे लागू किया था, संपूर्ण ग्राम रोजगार योजना। तो जितनी भी आपको मैंने योजनाएं बताई हैं इस चैनल के माध्यम से आपको बताई जा रही हैं, और साथ में आपको ऑनलाइन टेस्ट के लिंक भी उपलब्ध करवाए जा रहे हैं जो कि आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अंत्योदय अन्न योजना दो हज़ार शुरू दो, दो, दो हज़ार में शुरू हुई थी। ये रहा अगला क्वेश्चन, भारत में कौन सा निकाय बीमा क्षेत्र पर नियंत्रण करता है? देखते हैं आप कितनी जानकारी रख रहे हैं। भारत में कौन सा निकाय बीमा क्षेत्र पर नियंत्रण करता है?
प्लीज जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। भारत में कौन सा निकाय बीमा क्षेत्र पर नियंत्रण करता है? तो इसका राइट आंसर होगा I R D A. आप मुझे ये बताएं I R D A की फुल फॉर्म क्या है, अगर किसी को पता तो प्लीज मुझे बताएं और कमेंट में इसका राइट आंसर बताएं। I R D A की फुल फॉर्म क्या होती है, आपको फुल फॉर्म के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। आर बी आई की स्थापना कब हुई थी ये भी हम बता चुके हैं। सेबी की स्थापना कब हुई थी इस चैनल के माध्यम से हम डिस्कस कर चुके हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, जापान की संसद को कहते हैं। देखते हैं आप संसद के बारे में कितनी जानकारी रख रहे हैं। अगर बात करें युआन, तो ये युआन किसकी संस्था है, जो किसकी संसद है युआन। देखते हैं आप कितनी जानकारी रख रहे हैं और कितनी तैयारी आपके आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए। जापान की संसद किसे कहते हैं? अगर युआन की बात करें तो ये आपकी ताइवान की संसद है, ताइवान की संसद है। अगर शोरा की बात करें तो शोरा किसकी संसद है? ये आपकी अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान की। अगर बात करें डाइट की, तो डाइट आपकी जापान की संसद है। तो ये जितने भी आपकी संसद है, आप आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करें, क्योंकि यहाँ से आपका एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, चाहे आपका टीजीटी कमीशन हो, एलटी कमीशन हो, शास्त्री कमीशन हो या पीजीटी कमीशन हो, चाहे हिमाचल का कोई भी एग्जाम हो, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो युआन ताइवान की है, शोरा अफगानिस्तान की है, डाइट आपकी जापान की है। ये रहा अगला क्वेश्चन, लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर है। तो इसमें से आपको बताना है कि जो लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी, लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। अगर बात करें सुचेता कृपलानी, तो इसके बारे में पहले हम भी इस वीडियो के माध्यम से आपसे डिस्कस कर चुके हैं। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आपके जितने भी रिपीटेड क्वेश्चन है वो हर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं और इस चैनल के माध्यम से आपको एक क्वेश्चन के साथ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी बताए जा रहे हैं जो कि एग्जाम में आ सकते हैं और डेफिनेटली आपको एग्जाम में आएंगे। लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी, इसका राइट आंसर बताना। अगर सुचेता कृपलानी की बात करें तो ये कौन थी, ये कौन थी? ये उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री बनी थी, भारत की, उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री बनी थी महिला, महिला की बात हो रही है, उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री बनी थी। विजय लक्ष्मी पंडित कौन थी? मैंने आपको ये बताया भी था, विजय लक्ष्मी पंडित कौन थी, बताएं जल्दी से बताएं। देखते हैं आप मेरी वीडियो कितनी डीपली से देख रहे हैं और कितने अच्छे से दे, देख रहे हैं। विजय लक्ष्मी पंडित, विजय लक्ष्मी पंडित कौन थी? अगर किसी को पता है तो प्लीज बताएं, चैनल के माध्यम से हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। विजय लक्ष्मी पंडित संयुक्त राष्ट्रीय संघ की प्रथम महिला भारतीय राजदूत, संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला बनी थी भारतीय राजदूत विजय लक्ष्मी पंडित। तो इस चैनल के माध्यम से आपकी रिवीजन भी हो रही है और आपका evaluation भी हो रहा है। तो मीरा कुमार भारत की पहली महिला स्पीकर बनी थी, तो इसे भी आप याद रखें। ये रहा अगला क्वेश्चन, भीम क्या है? देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। भीम क्या है, प्लीज जल्दी से बताएं भीम क्या है। तो इसका राइट आंसर होगा एक भुगतान ऐप। मुझे ये बताएं इस ऐप की शुरुआत कब हुई थी भारत में? इस ऐप की शुरुआत कब हुई थी भारत में? देखते हैं आप कितनी जानकारी रखते हैं और कितना डीपली पढ़ रहे हैं आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए। अभी बताएं मुझे जो एक भुगतान ऐप था भीम, इसकी शुरुआत कब हुई थी हिमाचल में, भारत में इसकी शुरुआत कब हुई थी एक भुगतान ऐप की? इसका राइट आंसर आपको मुझे कमेंट में बताएंगे और देखते हैं कि आप कितनी तैयारी कर रहे हैं हिमाचल एग्जाम के लिए। ये रहा अगला क्वेश्चन, सिस्सू मेला मनाया जाता है, जल्दी से बताएं सिस्सू मेला मनाया जाता है ये किसके द्वारा बनाया जाता है सिस्सू मेला? तो ये बनाया जाता है आपका बौद्धों द्वारा सिस्सू मेला बनाया जाता है। और सिस्सू मेला किसके द्वारा बनाया जाता है? बौद्धों द्वारा। और जितने भी आपके मेले से संबंधित क्वेश्चन है वो भी आपको इस चैनल के माध्यम से कवर करवाए जा रहे हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, शान और शब्बू लोक नृत्य किससे संबंधित है? शान और शब्बू लोक नृत्य किससे संबंधित है? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। शान और शब्बू लोक नृत्य किससे संबंधित है? देवी दुर्गा, बुद्ध, भगवान शिव, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा बी, ये बुद्ध से संबंधित है। किससे? बुद्ध से। तो आज आपका Tgt Medical जो कि टेट 2019 में करवाया गया था, जीके पार्ट इसका खत्म हो चुका है और आपका जो नवंबर में हुआ था टेट वो भी आपको कवर करवा दिया इस चैनल के माध्यम से। और इसका ऑनलाइन टेस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा ताकि आप एग्जाम से पहले अपना evaluation कर सकें। जीके बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से ऑनलाइन टेस्ट के लिंक भी उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। आप जब मर्जी साइट पे जाइए, वहाँ पे आपको ऑनलाइन टेस्ट के क्विज पड़े हुए हैं, अपना evaluation कीजिए कि आप कितनी जानकारी रख रहे हैं जीके की और आपको कितने आते हैं, तो आपका ऑनलाइन टेस्ट के द्वारा evaluation हो जाएगा। तो अब बात करते हैं जितने भी हमारे भारत के नेशनल पार्क हैं उसके क्वेश्चन हम अंत में डिस्कस करते हैं, क्योंकि वहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन जरूर आएगा एग्जाम में। तो आज हम बात करेंगे, कल हमने मिजोरम की की थी, आज हम बात करेंगे केरल। तो आप मुझे ये बताएं केरल में कितने नेशनल पार्क हैं, प्लीज जल्दी से बताएं।
इस चैनल के माध्यम से आपको ये करवाए जा रहे हैं। और प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें और जितना हो सके हर चैनल को हर ग्रुप में शेयर करें। तो केरल में कितने नेशनल पार्क हैं, पहले तो आप मुझे ये बताएं, केरल में कितने नेशनल पार्क हैं, उनकी संख्या कितनी है? तो उनकी संख्या है दो। कौन कौन सी, उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। पेरियार नेशनल पार्क आपके केरल में स्थित है। सेकंड कौन सा है, उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। परम्बिकुलम, ये आपके दो नेशनल पार्क है। कौन कौन से? Periyar national park and Parambikulam, ये आपके दो नेशनल पार्क हैं केरल में। अगली बात करें मध्य प्रदेश में कितने नेशनल पार्क हैं? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में कितने नेशनल पार्क हैं, एमपी में कितने नेशनल पार्क हैं आपके, प्लीज जल्दी से बताएं। तो उनकी संख्या है दो। कौन कौन सी? कान्हा किसली राष्ट्रीय नेशनल पार्क आपके मध्य प्रदेश में है, किसली। अगर अगली बात करें पंचमढ़ी, तो ये भी आपका मध्य प्रदेश में स्थित है, पंचमढ़ी नेशनल पार्क। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दे ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।